हेलो डियर इस्टुडेंट हम 10 गलास का चेप्टर नंबर 7 पढ़ रहे हैं और चेप्टर नंबर 7 है रिकोण में तिये सरसभी काई देखे हमने पिछले वीडियो में क्यूशन नंबर 16 तक पढ़ेते अब आज क्यूशन नंबर 15 पढ़ेते हैं पन पाऌदर तक प्ढ़ेते हिए तक चेप्टर कुशन नंबर 15 ये देरका है अपने को इन 10 साइन तीन थिटा बरावर फोस थिटा मैनस छे डिगरी यहां तीन ठिटा और थिटा मैनस छे डिगरी न्यून कोण है तिख नन न्यून कोण क्या होता है भई वो कॉर्ण जिसका बाण 90 डिग्री से छोटा होता है वो नीन कॉर्ण होता है, ठीटा का मान गयात कीजिए, तो अपने को क्या निकालना है? ठीटा का value find करनी है, ठीटा का मान निकालना है, अब देखे बाटा आम हम इसको किस तरह किसे हल करते हैं इसका आंसर लिखते हैं अपन यहां पर यह अपने को देरकाई तो इसी से अपन काम करते हैं तो यहां पर अपने को देरकाई कि sine 3 theta root cos theta minus 6 degree ठीक है ते ना? अब देखे बटाइ यहां पर हम क्या करते हैं? एक सुत्र लगाते हैं और सुत्र होता है अपना कि sine theta equal to cos 90 degree minus theta यह सुत्र होता है पूरो कोन का सुत्र होता है? जो मैंने आप लगा पहले बता चुका है आप देख्ये पुल मिला के इस sin 3 theta की जगह पे हम यह सा लिख सकते हैं तो यह सा लिखेंगे तो क्या हो जागा देखे cos 90 degree तो ऐसा का सा जागा minus theta की value कितना है कि देखे sin की जगह sin है तो theta की जगह कितना चलड़ा है 3 theta चलड़ा है तो यह 3 theta हमने लिख दिया बराबर यह जो value चलड़े इसको ऐसा का साई यानि कि cos theta minus का 6 degree cos से cos cancel out हो जाएगा यानि कि 90 degree minus 3 theta बराबर theta minus का 6 degree अब हमारे को क्या करना है कि theta की value find करनी है तो theta वाले को तो एक तरफ लेके आते और without theta को एक तरफ ले जाते तो यहाँ पर अपन क्या करते हैं कि 90 degree यह 6 degree इदर आएगा तो plus का 6 degree बराबर यह theta ऐसा का साई और 3 theta इदर आएगा तो plus का 3 theta हो जाएगा तो देखो 90 और 6,90 degree बराबर यह हो जाएगा आपके पास में 4 theta और हमारे को theta की value find करनी है तो theta equal to 90 बटे 4 और इसका इसमें बाग देंगे तो यह आपके पास में 2 और यह 4 यानि कि 24 degree आ जाएगा theta की value कितने आ जाएगी 24 degree अब हमारे को यह भी बताना है कि 3 theta और theta minus 6 degree यह noon को ने तो 3 theta equal to यानि कि 3 into theta का मान कितना है हमारे पास वे 24 degree तो यहाँ पर लिखेंगे हम 24 degree तो 24 को 3 से कुणा करेंगे तो यह हो जाएगा बतार degree यानि कि किस से चोटा है 90 degree से चोटा है तो यह क्या हो जाएगा एक noon कोन हो जाएगा ठीक है भई noon कोन होगा उसके बाद में theta minus 6 degree यानि कि theta minus 6 degree बराबर theta के value कितनी हो आप इस 24 तो यह हमने लिखा 24 minus 6 degree यानि कि 24 में से 6 गया तो यह 18 degree और यह भी 90 degree से चोटा है तो इसका मतलब क्या हुआ यह भी एक noon कोन है तो उसने जैसा हमारे से बोल रखा है वैसा हमने कर दिया तो यह question number जो 16 सोरी question number जो 15 है यह इस तरह के से hello हो जाएगा अब question number 16 है question number 16 क्या देरका है यह दी सेख 5 theta बराबर को सेख theta minus 36 degree यहाँ 5 theta noon कोन है तो theta का मान ज्याद करना है अपने को ठीक है नबटा तो यह जो question है यह question भी question number 15 के जैसा ही होगा तो देखे हम इसको किस तरह के से हल करते हैं तो यहाँ पर हम क्या करते हैं पटा यह जो अपने को देर का है उसको यह सगसा ही उतार लेते हैं यानि कि सेख 5 theta बराबर को सेख theta minus का 36 degree ठीक है अब हम क्या करते हैं कि यहाँ पर सुत्र लगाते हैं यह सुत्र होता है पूरकूर का तो यहाँ पर इस कोसेख 5 theta को हम ऐसा लिखेंगे सेख 5 theta को हम कोसेख की फों में ऐसा लिखेंगे तो यहाँ पर हम लिखेंगे तो क्या हो जाएगा कोसेख 90 degree minus theta की पर लिए कितनी चल री बटा? 5 theta तो यह हमने लिख दिया पांच ठीटा बराबर यह आपके पास में कोसेक और यह हो जागा ठीटा माइनस का 36 डिगरी कोसेक से कोसेक एंचिल आउट हो जाएगा अब अपने पास में 90 डिगरी माइनस 5 ठीटा बराबर ठीटा माइनस का 36 डिगरी अब हमारे को theta के value निकालनी है इसलिए theta वाले पद को तो एक तरफ लेते और without theta वाले पद को दूसरी तरफ ले जाते तो यहाँ पर 90 degree यह 36 हिदर आएगा तो plus का यह 36 degree हो जाएगा बराबर यह आपके पास में theta यह 5 theta हिदर आजाएगा तो plus का 5 theta हो जाएगा अब 90 और 36 आपके पास में हो जाएगा बराबर यह आपके पास में हो जाएगा 6 theta अब हमारे को theta के value निकालनी है तो हम लिखेंगे theta equal to 126 degree बराब 6 यानि कि इससे यह कट जाएगा 2 और 1 यानि कि कितना है बराब 21 degree theta का मान कितना है बराब 21 degree theta के value 21 degree आईए और 5 theta यानि कि इसको हम इससे गोड़ा करके लिखेंगे तो 105 degree आईगा तो 105 degree तो निकालनी है नहीं तो यह यहाँ पर निकालनी होगा यहाँ पर होगा पैटा अधिक कोण है तो यहाँ पर यह जो कोण है अधिक कोण क्या बता है जो कोण 90 degree से बड़ा होता है और 180 degree से छोटा होता है उसको हम अधिक कोण बोलते हैं तो यह जो कोण है यह 90 degree से यह जो 105 मिला है 105 degree यह 90 से तो बड़ा है लेकिन 180 degree से छोटा है तो हम इसको क्या बोलेंगे यह हो जाएगा अधिक कोन है ठीक है न भई अधिक कोन तो यहाँ पर यह एक मिस्प्रिंटिंग है यहाँ पर नियून कोन नहीं होगा यहाँ पर पांच ठीटा नियून कोन नहीं होगा पांच ठीटा अधिक कोन होगा ठीक है यह चीद्ध आन रखना आप क्योशन नमबर 17 है क्योशन नमबर 17 हमारे को दे रखा है कि एदी A, B, C किसी त्रीबुज A, B, C के अंतर कोण हो तो सिद्ध कीजिए कि 10 B प्लस C बटा दो बराबर कोट A बटा दो यानि कि आपको एक त्रीबुज दे रखा है और उस त्रीबुज के तीन अंतर कोण है और उन तीना अंतर कोणों का जो यो नाम दे रखा है वो A, B, C दे रखा है देखे हमने एक त्रीबुज बनाया और इस त्रीबुज में ये वाला कोण इसको हम ये माल लेते हैं ये B हैं और ये C हैं तीके न ये तीन कोण दे रखा है यानि कि A, B, C ये इस त्रीबुज ए बी सी के क्या है अंतर कोने अब आप लोग जानते हो कि त्रीबुज के अंतर कोनों का योग कितना होता है 180 डिगरी होता है तो देखे हम यहाँ पर क्या करते हैं कि हम जानते हैं कि त्रीबुज के अंतर कोनों का योग 180 डिगरी होता है तो इन तिनों कोनों को जोड़ेंगे तो हमारे को क्या मिलेगा 180 डिगरी मिलेगा यानि कि हम दिख सकते हैं कि A प्लस B प्लस C बराबर 180 डिगरी हो गया अब हम क्या करते हैं इस A को यहाँ से इधर की तरफ बेज देते हैं यानि कि B प्लस C बराबर 180 माइनस का A हो जाएगा अब हम क्या करते हैं कि इसमें दो का बाग देते हैं देने पर तो 2 का बाग देंगे तो यहाँ पर हो जाएगा B प्लस C बटा 2 बराबर 180 में 2 का बाग देंगे माइनस A में भी अपने को 2 का बाग देना है यानि की हमारे पास में क्या जाएगा B प्लस C बटा 2 यानि की B प्लस C बटा 2 बराबर 180 में 180 डिगरी में 2 का बाग देंगे तो 90 डिगरी माइनस यहाँ पर A बटा 2 यह A बटा 2 हो जाएगा अब हम क्या करते हैं कि दोनों पक्सों में हम 10 लेते हैं तो दोनों और 10 लेने पर तो दोनों और 10 लेते हैं तोड़ा सा इसको इधर ही लिख लेते हैं बटा 2 यह हो जाएगा 10 B प्लस C बटा 2 बराबर 10 90 डिगरी माइनस का A बटा 2 अब देखे 10 B प्लस C बटा 2 तो इसा गासा है और देखे 10 90 डिगरी माइनस ठीटा देखे सुत्र क्या होता है बटा सुत्र होता है कि कोट ठीटा बराबर 10 90 डिगरी माइनस ठीटा तो देखे इस 10 90 डिगरी माइनस ठीटा की जगा हम क्या लिख सकते हैं कोट ठीटा लिख सकते हैं तो यहाँ पर यू मान के चलो कि कोट ठीटा की जगा A बटा 2 है तो यहाँ पर मैं लिखूंगा A बटा 2 तो A बटा 2 है तो यहाँ पर भी कितना जगा बटा A बटा 2 तो इस तरीके से ये question करना है अपने को अब question no.18 है तो question no.18 हमारे को दे रहा है edi cost 2 theta बरावर sin 4 theta हो और 2 theta और 4 theta noon कोण हो तो theta का मान जाद करना है तो अपमारे को ये दे रहा है तो EC से हम काम करते बठा तो इसका आंसर इस तरीके से देते हम कि cos 2 theta equal to sin 4 theta अब यहाँ पर हम क्या करते हैं आप चाहो तो इसको change कर लो आप चाहो तो इसको change कर लो दोरों में से किसी echo change करना है तो देखे हम क्या करते हैं आगे वाले कोई change कर लेते हैं तो आगे वाले को change करेंगे तो सुत्र लिखेंगे बटा यहाँ पर कि cost theta equal to होता है sin 90 degree minus theta तो देखें इस cost 2 theta की जगह पर हम यह लिख सकते हैं तो यहाँ पर लिखेंगे तो यह sin 90 degree minus theta की value कितनी चली बटा 2 theta equal to यह sin 4 theta एसा का साही रहने दिया अब sin से sin तो cancel out हो जाएगा तो यहाँ कुल मिला कि कितना मिला 90 degree minus 2 theta equal to 4 theta अब आप इसको इधर पर जोगे तो यह हो जाएगा 90 degree equal to 4 theta और यह 2 theta इधर आएगा तो यह 2 theta हो जाएगा कुल मिला कि 90 degree बराबर यह हो जाएगा 6 theta और theta की बिली find करेंगे तो theta equal to आएगा 90 बटे 6 और यह आपके पास में cancel हो जाएगा यहनि कि 15 तो theta का जो मान आया वो कितना है 15 degree ठीके ना आप देखें अपने को यह भी check करना है कि 2 theta और 4 theta जोन कोण है तो check कर लेते हैं अपन तो यह 2 theta यानि कि 2 into theta का मान कितना है भई 15 तो यह हमने लिखा 15 degree यानि कि गुणा करेंगे तो यह हमारे को मिलेगा 30 degree और यह 90 degree से छोटा होता है तो इसका मतलब यह क्या हो जाएगा नियून कोड हो जाएगा उसके बाद में 4 theta को भी लूट कितने हैं जाएगा यह नबर स्ोरी पखंद्रा तो यह पंद्रा डिभी यानि की पनद्रा को इस से गुणा करें गे तो यह साथ डिगरी और यह भी 90 डिगरी से छोटा होता है तो इसका मतलब यह भी क्या हो गया Gobni न्यून पॉर्ण हो जाएगा तो कुल मिलाके हमारे को ठीटा की बेली निकाल ली थी तो ठीटा का मान कितना है अपने पास में 15 डिवरी